विप्सित भारत 2047 इस तरब भाशन के शब्द नहीं है इसके पीछे कठोर परिशन चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाओं लिये जा रहे हैं और हमने देश वाशियों से सुझाओं मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरीकों ने विप्सित भारत 2047 के लिए अंगिनत सुझाओं दिये है हर देश वाशी का सपना उसमें प्रतिमिंबित हो रहा है हर देश वाशी का संकल्प उसमें जलतता है युँआ हो गुजुर्ग हो गाऊं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो गलीद हो आदिवाजी हो पहाड़ों में रहने वाले लोग हो जंदेल में रहने वाले लोग हो शहरों में रहने वाले लोग है हर किसी ने 2047 में जब बेश आज़ादी का 100 साल मनाएगा तब तब विश्शित भारत के लिए अनमोल सुझाओ दिये है और मैं जब इन सुजाओं को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्हेंने क्या लिखा कुछ लोगों ने का कि दुनिया का स्कील केपिटल बनाने का सुजाओ हमारे सामने रखा 2047 दिख्षिक भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैंनिफेट्चरिन का ग्लोबल हब बनाने करा सुजाओ दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटी ग्लोबल बने इसके लिए सुजाओ दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतने सालों के बाद हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड हुआ विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाओ दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर फर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाओ दिया कि हमारे किसान जो मोटा आमाज पादा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पोँचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाओ दिया कि देश में स्थानी अस्वराज के संस्ताओं से ले करके अनेक इकाईया है उन सब में गवर्नन्स के रिफॉर्म की बहुत जरुरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंड हो रहा है उसके प्रतिक चिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय भवस्तावे रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरुरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिंफिल्ड सिटी बनाने की अब समय की मांग है किसे ने भरती हुई प्राकुर्दिक अप्दाओं के बीच शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिष में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारती जो परंपरिक टेशनल मेडिसन है हमारी आउसदी है दुनिया जबाग होलिष्टिक हेलिक के तरफ जा रही है तब हमें भारत की परंपरिक आउसदिया और मेंनेज हब के रुपे भारत को विख्षित करना चाहिए कोई कहते हैं कि अब बेर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकॉनोमी बनना चाहिए साथ्यों में इसलिए पढ़ रहा हता कि मेरे देश वाश्यों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामाने नागरिक ने ये सुझाव हमें दिये हैं मैं समझता हूँ जब देश वाश्यों के इतनी विशाल सोच हो देश वाश्यों के इतने बड़े सपने हो देश वाश्यों के इन बातों में जब संकल्प जलतते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड बन जाता है हमारे मन में आत्म विश्वास नहीं उचाई पर पहुँच जाता है और साजियों देश वाच्यों का ये भरोसा सिरब कोई intellectual debate नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिश्व के पैदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के अठारह हजार गाउं में समय सिवा में बिजली पहुँचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मझबूत हो जाता है जब ये तै होता है का आज भाणी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिंदी की विज़ारते हैं डाई करोर घरों में बिजली पहुँच जाती है तब सामान्य मानवी का भरोसा बढ़ जाता है। प्रयाद चलता रहे। मैं समझता हूँ कि ये भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिविम है। जब देश के सामने लाल के लिए से कहा जाए कि आज हमारे परिवारों में तीन करोर परिवारे से हैं जिरके घर में नल से जल मिलता है। आवशक है हमारे इन परिवारों को पीने का शुद्ध पानी पहुँचे। जल जीवन मिशन के तहट इतने कम समय में नए बारा करोर परिवारों को जल जीवन मिशन के तहट नल से जल पहुँच रहा है। आज पंदरा करोर परिवार इसके लाभारती बन चुके हैं। हमारे कौन लोग बन चित थे इन वेवस्ताओं से। कौन पीछे रह गए थे। समाज के अगरिम पंग्ति के लोग इसके लिए अभाव में नहीं जीते थे। मेरे दलीत, मेरे पीडीत, मेरे शोशीत, मेरे आदिवासी भाईबेन, मेरे गरीब भाईबेन, मेरे जुकी जोपनी में जिन्दी की विजादने वाले लोग वही थे। हमने अनेक ऐसे प्राथ्वीक में आवसर्टाओं की पूर्ती के लिए प्रयास किया और उसका परणाम हमारे इन सारे समाज के बंदूओं को मिला है। हमने गोकल फ़र लोकल का मंत्र दिया, आज मुझे खुशी हैं कि गोकल फ़र लोकल में अर्थ तंत्र के लिए एक नया मंत्र बन गया है। हर दिस्ट्रीक अपनी प्रादावर के लिए गर्व करने लगा है, वन डिस्ट्रीक वन प्रोड़क का माहुल बना है। अब वन डिस्ट्रीक वन प्रोड़क को, वन डिस्ट्रीक का वन प्रोड़क एक्सपोर्ड कैसे हो, वो दिशा में हर जीले सोतने लगे हैं। रिन्यूबल एनर्जी का संकर्प लिया था। जीट ट्वेंटी समों के देशों ने जितना किया है, उससे जाउदा भारत ने किया है। और भारत ने उर्जा के खेत्र में आत्म नुर्भर मनने के लिए, ग्लोबल वार्मिंग की चिंताओं से मुक्त पहने के लिए हमने काम किया है। सात्यों देश गर्व करता है आज, जब फुनकेक की सभलताओं के लेकर पूरा विश्व भारत से कुछ सीखना समझना चाहता है, तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है। सात्यों हम कैसे भूल सकते हैं कोराना के वो संकित काई, विश्व में सबसे तेजगती से, करोरे लोकों को वेक्सिलेशन का काम हमारे इसी देशों में हुआ, यही देश है,